Hi everyone, you are watching serial Siyapaa, जहां पे हम देते हैं आपको आप ही के फेवरेट शोज़ की इंटरेस्टिंग अपडेट। आज रात के yeh hai chahatein के एपिसोड की शुरुआत होती है Mishka के साथ, जो कि rudraksh से पूछती है कि बताओ तुम मुझसे शादी करोगे या नहीं। तभी वो कहती है कि और सुनो, मैं तुमसे पहले ही कह देती हूँ कि शादी के बाद हम एक दूसरे की लाइफ में इंटरफेयर नहीं करेंगे बिल्कुल भी। ये सिर्फ एक डील होगी और मैं सिर्फ ऐसा करना चाहती हूँ क्योंकि मैं तुम्हारी और Preesha की रेपुटेशन बताना चाहती हूँ और इसीलिए मैं तुम्हारे लिए दोस्ती का हाथ बता रही हूँ। यहाँ पर rudraksh कहता है कि मैं भी सिर्फ Preesha के इमेज के लिए तुम्हारे साथ शादी करने के लिए तैयार हूँ, अदरवाइज़ हम दोनों के बीच में कुछ भी नहीं होगा। तभी यहाँ पर रिमाइंड करती है Mishka कि कैसे वो अब तक सिंगल है सिर्फ और सिर्फ rudraksh के लिए, और वो कहती है कि हाँ, अगर मुझे तुम्हारे पास पहले ही आना होता ना rudraksh, तो मैं कुछ भी करके आ सकती थी, लेकिन मैंने वेट किया। यहाँ पर Mishka एक बार फिर से अपनी पुरानी लाइफ को सोचते हुए कहती है कि मैं लेकिन अभी सिंगल हूँ और हाँ, अगर तुमने मुझसे शादी नहीं की तो तुम्हें Sanya भी नहीं मिलेगी। तभी वो कहती है कि वैसे भी जिस टाइम तुम मना कर दोगे शादी करने के लिए और उस टाइम Preesha तुम्हारी लाइफ में आ गई थी, पहले भी तुमने ऐसा किया है, इसीलिए अब तुम Preesha के लिए ही मुझसे शादी करोगे। rudraksh कहता है कि तुम ऐसा सोच भी कैसे सकती हो कि मैं तुमसे शादी करूंगा, ये सब कुछ जानने के बाद कि तुमने मेरे और Preesha के साथ क्या किया है। तभी Mishka कहती है ये सिर्फ एक नाम के लिए शादी होगी और कुछ भी नहीं। यहाँ पर Mishka rudraksh को ये ट्रस्ट करवाने की कोशिश करती है कि ऑलरेडी तुम पहले भी फेक मैरिज कर चुके हो ना, इसीलिए तुम एक बार फिर से कर लो, और वैसे भी फेक मैरिज को डिमोलिश करना भी तो आसान होता है। उधर दूसरी तरफ दिखाया जाएगा कि अरमान का जो बंदे होते हैं, उसके जो किडनैपर्स होते हैं, वो Preesha का स्टफ़ पैक करने के लिए उससे कहते हैं। अरमान यहाँ पर रिवील करता है कि उसने टिकट्स फाइनली अरेंज कर दी है। Preesha यहाँ अरमान से कहती है चिल्ला करके, तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया, मैं अब ऐसे नहीं जाऊंगी इंस्टेंटली। तभी अरमान कहता है कि पुलिस इंस्पेक्टर में भी केस रीओपन कर दें, इसीलिए मैंने कुछ कहा नहीं था तुमसे और हमें ये कंट्री कल ही छोड़नी पड़ेगी, इसलिए तुम जल्द से जल्द तैयार हो जाओ। Preesha सोचती है कि मुझे कुछ ना कुछ तो करना होगा इंडिया छोड़ने से पहले। इधर rudraksh Mishka को कॉल करेगा और Mishka को रिकॉल करते हुए वो उसकी कही सारी बातें अपने माइंड में दोहराएगा। यहाँ पर शारदा उससे कहेगी कि बता rudraksh, Mishka ने आखिर क्या कहा। तभी वो रोता है और उसे हग कर लेता है और कहता है कि माँ, मुझे Mishka से शादी करनी होगी ये प्रूफ करने के लिए कि Preesha बेकसूर है और वो कुछ नहीं की है।
इसके बाद दिखाया जाएगा अगले दिन का सीक्वेंस जहां पर रेशमा जेल से बाहर आ जाती है और वो Mishka को thanks कहती है। Mishka उसे इन्फॉर्म करती है कि मैं rudraksh से शादी कर रही हूं। तभी rudraksh कहता है कि तुम इस समय शादी के बारे में ज़्यादा मत सोचो, वैसे भी तुम सिर्फ मुझे सबूत दिखाओ। यहाँ पर रेशमा कहती है कि ठीक है, मुझे थोड़ा सा टाइम चाहिए, मैं पहले सुनील से मिलूंगी और फिर एविडेंस तुम्हारे लिए पक्का लेकर आऊँगी। और वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। तभी यहाँ पर Mishka रेशमा को कॉल करती है और कहती है कि बताओ तुम्हारे पास कोई आइडिया है। इधर रेशमा बताती है कि मैंने सुनील को कॉल किया है और वो Sanya का वीडियो बना करके भेजेगा और मैं उसके बदले उसे पैसे दूंगी क्योंकि तुम मुझे ये दोगी। मीनवाइल दिखाया जाएगा कि Sanya सुनील से कहती है कि अब हमें कब तक ऐसे छुपना होगा। तभी रेशमा का कॉल आता है सुनील के पास और वो कहती है कि तुम एक काम करो, Sanya का वीडियो भेजो ना। यहाँ पर सुनील कहता है लेकिन अरमान को अगर पता चला तो वो मुझे जान से मार देगा, वो बिल्कुल भी नहीं छोड़ेगा। यहाँ पर Sanya के बारे में काफ़ी कुछ बताती है रेशमा और उसे अग्री कर लेती है और वो कहती है कि मैं तुम्हें भरोसा दिलाती हूँ, अरमान को इस बात का पता नहीं चलेगा और ना ही मैं पता लगने दूंगी, लेकिन मैं ये चांस नहीं छोड़ सकती पैसे कमाने का। सुनील अग्री करता है और Sanya का वीडियो बना करके भेज देता है और कॉल डिस्कनेक्ट कर देता है। Mishka अपना प्रॉमिस निभाती है, पैसे दे देती है रेशमा को और वो rudraksh से शादी भी करती है। अरमान यहाँ पर चाचा जी को बताता है कि वो इंडिया से जा रही हैं। चाचा जी कहते हैं कि ठीक है, मुझे तो लगता है तुम पूरी तरीके से पागल हो चुके हो। अरमान कहता है कि आप अन्वी को अपने पास रखिए थोड़े दिन के लिए। तभी वो Preesha को इन्फॉर्म करता है कि मैं तुम्हें कुछ मीटिंग्स हैं वो ख़त्म करने के बाद मिलूंगा। इधर सुनील Sanya का वीडियो रिकॉर्ड करता है उसे बिना बताए और वो रेशमा को फिर से भेज देता है। Mishka ये देखकर बहुत बड़ी स्माइल करती है और फिर वो दोनों मिलकर के खुराना हाउस जाते हैं, जहाँ पर Mishka शारदा से कहती है rudraksh कहाँ है, मुझे उसे कुछ प्रूफ दिखाना है। यहाँ पर rudraksh आता Mishka से कहता है कि दिखाओ, तुम प्रूफ लाई, मैं तुमसे प्रूफ की कहा था। और Mishka यहाँ पर rudraksh और शारदा को वो ऐसा वीडियो दिखाती है जिसमें Sanya जिंदा चलती फिरती हुई नजर आती है, जिसे देखकर rudraksh और शारदा के तो होश ही उड़ जाते हैं। यही हो जाएगा आज रात के एपिसोड का एंड, जिसके बाद कल क्या होगा आपको बताएंगे नेक्स्ट रिपोर्ट में। ऐसे ही मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें।